जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर। जैसा कि आप जानते हैं, ये सभी विद्यार्थी के लिए महत्वपूर्ण हो जाता है जो NCL वाले हैं। फॉर्म 10 क्या है, तो फॉर्म 10 को देखेंगे कैसे क्या करना है। क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग हेतु बिहार सरकार के प्रयोजनार्थ कार्यालय का नाम, दिनांक देना है, प्रमाण पत्र संख्या, यहाँ पे प्रमाणित किया जाता है कि श्रीमती या सुश्री जो है यहाँ पे नाम देना है, पिता का नाम यानी कि अपना नाम, उसके बाद पिता का, ग्राम, नगर, ग्राम में है तो या नगर में, पोस्ट, थाना, प्रखंड, अनुमंडल, जिला और राज्य का नाम देना है। उसके बाद समुदाय के सदस्य हैं जो बिहार पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों के आरक्षण अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य पिछड़े वर्ग के लिए अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे समय समय पर यथा संशोधित अधिनियम के अंतर्गत बिहार राज्य की अत्यंत पिछड़े वर्ग अनुसूची वन, पिछड़े वर्ग अनुसूची टू के, टू के में अनुक्रमांक पर अंकित है, ये सब देना है। अतः श्रीमती सुश्री पुत्री ये दो देना है, अनुसूची टू की है। परमा, यह प्रमाणित किया जाता है कि भारत सरकार क्रमिक एवं प्रशिक्षण विभाग के कार्यालय ज्ञापक संख्या छत्तीस जीरो बारह बाईस दिनांक आठ नौ उन्नीस सौ तिरानवे, कार्यालय ज्ञापन संख्या छत्तीस जीरो तैंतीस तीन दो दो हज़ार चार दिनांक नौ तीन दो हज़ार चार एवं कार्यालय ज्ञापन संख्या छत्तीस जीरो जीरो तैंतीस जीरो तीन दो हज़ार चार चौदह चार दो हज़ार आठ स्तंभ तीन में प्रमाणित व्यक्ति वर्ग क्रीमी लेयर के अंतर्गत नहीं आते हैं या आती है जो होगा। यह प्रमा प्रमाण पत्र बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना द्वारा आयोजित प्रथम इंटर स्तरीय प्रतियोगी परीक्षा वर्ष 2014 के अभ्यर्थी के लिए उनके माता पिता के वित्तीय वर्ष तेरह चौदह के आय के आकलन के आधार पर एक बारी उपयोग यानी कि वन टाइम केवल उपयोग होगा के रूप में पूर्वोदय नहीं बनाए जाने के शर्त पर तेरह चौदह क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र निर्गत किया गया। हस्ताक्षर रहेगा, ये मुहर रहेगा, देख सकते हैं। फॉर्म 11 क्या है आप समझे। स्वयं शपथ पत्र क्रीमी लेयर रहित विद्यार्थियों के लिए बिहार सरकार के प्रयोजनार्थ पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग हेतु मैं यदि आपको ये दोनों चाहिए पीडीएफ तो आप Exam Tour को सर्च करेंगे, टेलीग्राम में जाकर आपको मिल जाएगा पीडीएफ। मैं यहाँ पे पुत्री पिता शहर गांव ऑफिस यानी कि पोस्ट ऑफिस देना है, थाना देना है, प्रखंड अनुमंडल जिला राज्य और देना है। मैं अपना जाति से संबंधित रखती हूँ या रखता हूँ जो अन्य पिछड़े वर्ग के अधिसूची में है। मेरे माता पिता से कोई भारत सरकार बिहार सरकार के अधीन ग्रुप ए क्लास वन यानी क्लास वन में पद पर you UPSC bank insurance company शिक्षण संस्थान की सेवा अर्थात भारत सरकार बिहार सरकार के अधीनस्थ ग्रुप ग्रुप ए के समकक्ष पद पर गैर सरकारी सेवा में अथवा किसी संवैधानिक पद पर नहीं है। मेरे माता पिता जो लागू न हो उसे काट दें, उस माने जो नहीं लागू हो रहा है उसे आपको काट देना है। क्लास टू के पद पर अथवा पीएसयू बैंक इंश्योरेंस कंपनी विश्वविद्यालय की सेवा में अथवा भारत सरकार बिहार सरकार के अधीनस्थ ग्रुप बी क्लास टू के समकक्ष गैर सरकारी सेवा में नहीं है। देखिए एक बात बता दें, आपको जहां भी समझ में नहीं आएगा, जहां भी दिक्कत होगा, Exam Tour आपके साथ है, आपके साथ था, आपके साथ रहेगा। फ़ोन करके संपर्क कर लेंगे जिस तरीका से दिक्कत होगा। मेरे माता पिता के वेतन से वार्षिक आय दिखाना है, उस समय क्या था शब्दों में। मेरे माता पिता का अन्य स्रोत बिजनेस प्रोफेक बिजनेस से या प्रोफेशन से कुल आय कितना है। मैं क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र निर्गत करने के संबंधित सरकारी निर्गत आदेश पर परिभाषित क्रीमी लेयर के अंतर्गत आता हूं या आती हूं जो आपको लागू हो। मैं प्रमाणित करता हूं करती हूं कि मेरे द्वारा दी गई उपयुक्त जानकारी मेरे ज्ञापन और विश्वास के अनुसार सत्य है और मैं पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षित सुविधा प्राप्त करने हेतु पात्र धारक हूँ, धारक धारक करता हूँ या करती हूँ। यदि मेरे द्वारा दी गई जानकारी असत्य या गलत पाया गया तो मैं पूर्ण रूप से जानता या जानती हूँ। इस आवेदन पत्र के आधार पर दिए गए प्रमाण के द्वारा शैक्षणिक संस्थान में लिए गए प्रवेश लोग, ये सब कुछ दिया गया है। यहाँ पे हस्ताक्षर होगा, दिनांक, नाम। तो आप सबसे बता दें कि आप सबके लिए ज़रूरी है, इस बात को समझना ज़रूरी है कि कैसे होगा, क्या होगा। कहीं भी समस्या होगा तो संपर्क करेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।